ग्लोबल आईटिये की यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फेस्ट से स्वागत है आज का भी वीडियो हमारा वाक्षॉप कैलकुलेशन और साइंस के लिए है इसका हमने पार्ट वन टू तू त्री फोर अल्री चैनल पर अप्लोड कर दिया है और हम लोगो थोड़ वीडियो चाहिए तो आपको वेट करना पड़ेगा बाकी आज का ये वीडियो प्रोसेस करने से पहले आप लोगों को एक चीज बता देने चाहूंगा कि मैं चैनल पर आपको आईटिये के सभी सब्जेक्ट की लगभग आपको वीडियो मिल जाएंगे फिटर थेवरी एक सब्सक्राइब करते हैं तो चलिए आज काम शुरू करते हैं वाक्षाप केल्कुलेशन का ये वाला जो पार फाइव एक और इंफॉर्मेशन थी वह आप जो है डिस्क्रिप्शन देखेगा वीडियो का तो वहाँ पर वाट्साप ग्रूप का लिंक मिल जाएगा वहाँ ज कर सकते हैं जिससे जो मेरा पर्स्नल एड्मीन का नंबर होगा उसके आपने को मैसेज कर सकते हैं ज्यूप्रेशन को करने को सुछ जाएगा क्योंकि ज्यादा तो लोग मैसेज ज्यादा हो जाते हैं तो सब कर रिप्लाइद देना भी थोड़ा मुस्की लोड़ा तो जो जिए आप अपने कोशन्स उटब गर सकते हैं चले सुरु करते हैं अध्यार के आज कर पहले हैं पांच जिए क्टना होगा ठीक है तो 32 किलो गराम है पांच गराम है लिचे आप हम देशन कंग तीन सुपच्वी सरा तो संबाव ही नहीं ठीक है आगे बत्तिस लोग पांच किलो ग्राम है 22005 ग्राम है यहां प्लस मालें पांच गराम है यह न 32 पांच ग्राम है यह न सकते हैं 32 किलो ग्राम को भी बदले वरी किलोग्राम में बतलना आई तो आपको मालूम होगा कि किलोग्राम में 1000 n, ठीक है, तो किलो बतलना आया न, बतलब 1 ग्राम में कितना play हो गंद किलोग्राम हो जाएक, यह वही काम आइग, तो इसका मतलि यह हम 1000 बाग blessings 5 बतल जाएग को बतangel केजी प्लस 5 बटे 1000 तब यह ग्राम से कितने हो जाएगा किलो ग्राम लो जाएगा 32 केजी प्लस 1000 से जब भाग देंगे तो क्या होता जितना 0 होता उतना इंग पे 10 मलो लगा दिया जाता है तो 3 अंग पे 10 मलो होगेगा तो 1 अंग, 2 अंग और 3 अंग एक, 2, 3 अंग पे देखे तो लग गया किलो ग्राम में चिंज हो गया आपका तो इन दोनों को एड कर देजिए जब दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा 32.005 किलो ग्राम यहाँ पे आसन देखे बद्रित लो जीरो जीरो पांच किलो ग्राम अस्तंति आपका सही है नेस क्रोस्चन है पहली संख्या 6 दूसरी संख्या 24 है यही संख्याओ का लगासर 36 है तो मसम martial यात कीज़े है ठीक है, यदी संख्याओ के लगासर कितना दर एक 36 है तो मसम तो इए बिलकुल आसान क्रोस्चन होती है इसके लिए आपको क्या या दोना चाहिए यह या सान है कहरम्रा का आता है आपका प्रत्हम संख्या sozusagen गोड़े दोथी संख्या की क्या इसे क्ल्ट टू लगत्त गोड़े मसâ लगुती मे इख एप हो वरते और संख्या कि रखा है तो यह लगता है कि इसको इधर गुड़ा इधर जागत क्या होगा तो बाग हो जाएगा मॉसव बराबर आप लिख सकते हैं 6 गुड़े 24 पटा 36 इधर गुड़ा इधर आया तो भाग हो गया 36 आप 6 चोग को 24 मॉसव इकल टू 4 आ गया देख सकते हैं पहला यह उसन आपको सही है 4 ठीक है नेस कुश्चन देखते हैं आज गर्मी थोड़ा बहुत ज्यादा लग रहे हैं इसलिए मैं फैन आउन कर दिया थो थोड़ी हो सकता है फैन की भी आवाद जाए तो इसको थोड़ा मैनेज कर लिएगा ठीक है नेस कुश्चन देखते हैं तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्यात कीजिए जिसमें 6-9 तो था 12 से भाग दने पर पतेक दसा में एक बचे यह आपके एक्जाम में ज्यादा तर आता रहता है कई बार आई टीयों एक्जाम में पूछा भी है ठीक है तो क्या कह रहा है कुश्चन में द्यान से पढ़ते हैं तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या तो आप समग तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी उससे लिख लेते हैं ठीक है तो तीन अंकों की सबसे बड़ी जो संख्या होगी 999 यह हो सकते हैं ना 3 अंग के सबसे बड़ी संख्या इसके बाद 1000 करेंगे तो उसमें 4 रंग और गहाँ तो तीन अंक के सबसे बढ़ी संख्या 999 अब बोला किया कि तीन अंगों के सबसे पड़ी संख्या ग्याद किजिए जिसमें 6-9-12 से भाग देने पर प्रतेख जसा में एक सिर्थ बचे ठीक है तो इस टाइप की कुशन में क्या करता है कि किस से भाग देना है 6-9-12 से भाग देने पर ना पहले 6-9-12 काम क्या निकाल लेते हैं या LCM नि अब दूश्का 12 फिर क्या है 2-3 तो कटेगा नहीं 9 वैसा ही रह जाएगा दो ते आए 6 अब किस से जाएगा अब 3 से जाएगा 3-1-3 तीन तुरिक के ना व तीन एक तीन से जाएगा 1-1-1 हो गया देख लेते हैं क्या आएगा अको है LCM तो दो गूड़े 2 गूड़े 3 गू 999 थी छेनों बारत से हमें देखना था कि भाग देने पर क्या आओ बस एक सीज़ बचना चाहिए तो हम 36 भाग देके निकालते हैं दो च्छा 12 को 2-1-2-3-6 बहतर हो गया ठीक है 9 से 2 गया 7 और 9 से 7 गया 2 और यहां पर कितना आजाएगा 9 आजाएगा इसके बार कितनी बार जाएगा ठीक है तो अब देखते हैं तो अब कितनी बार जाएगा दो सुन जाती है तो हम 8 बार देखेंगे तो ज्यादा हो जा र दो आपको कितना बज़िया 27 बज़िया ठीक है तो इसका मतलब है अगर 999 की जगह क्या होता उसमें 27 कम रहता नव सुन नियादे में अगर 27 कम रहता तो यह 36 से पूर्त भी बाजिस हो जाती ठीक है तो हम कम कर लेते हैं 999 में से 27 घटा देंगे नोम से 7 गया 2 और 9 से 2 गया पांच और 9 ठीक है 57गा दो 9 से 2 गया स्वरिय अगर बढ़ोगे साथ आऄा श्यूंत घुल सात गया डो बचाई गया तो साफ बचेगा नौस बचतर आ गया तो नौस बचतर आ यह को अगया था ऊसिंगर लुक्ति भाग दने पर प्रताइक जसा में सेस एक बचना चाहिए ठीक है जिसका मतलब 972 में मैं एक जोड दूँ तो कितना हो जागा 973 यही वह संख्या है जिसमें अगर हम 6,9 या 12 से भाग देंगे तो प्रताइक जसा में क्या बचेगा एक बचेगा अगर यह हमारी संख्या हो जागी 973 यही तरीका होता है करने के ज्यादा तर एक्जाम में आते भी रहते तो इसे वह आप द्यान से देख लिएगा नेस्ट कॉस्चन है 8 संबंदे 9 is equal to P संबंदे 72 ठीक है यह पूछ रखा है किसका P कमान पूछ रखा है तो इसको आप दानते हैं अर्पात को हम बटा में भी लिख सकते हैं 8 बटे 9 is equal to P बटे 72 ठीक है इधर को इसका इधर multiply कर देंगे तो P is equal to हो जाएगा आपका 8 गुडे 72 बटा 9 काट लेते सब्सक्राइब करेंगे आपका सब्सक्राइब करेंगे इसके लिए आपको सिंपल ता फार्मुला बता रहा हूं इसको आप ध्यान रहेंगे कोई भी क्वेश्चन करने का बहुत ही असान तरीका होता है बस इसको आप ध्यान रहें कि M1 D1 T1 बटे W1 is equal to M2 D2 T2 इसको बटे W2 यह फार्मुला बस आपको याद रखना है M1 D1 T1 बटे W1 M2 D2 T2 बटे W2 तो आप कार समय पे कोई भी क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं ठीक है कैसे जो M1 होता है या आदमियों की संख्या होती है D1 मतलब दिन का संख्या होता है T1 मतलब टाइ एक काम हो रहा है दो काम हो रहा है ठीक है वैसे इधर M2 क्या होगा यह है आदमियों की संख्या दूसरे दिनों की संख्या और दूसरे गंटे की संख्या और दूसरे काम की संख्या ठीक है तो इसमें क्या दिया है पांच ब्यक्ति आदमियों की संख्या दे रखा है और दि दोई चीज दिया घाता थो तो चारो ले लेते हैं पहले क्या बलाएं पांच व्यकथि इतने दिन में क्यांकर रहा हैं बद तीस दिन क्या है पहला है बद खिंग किस इकल दूसरा क्या है आठ भेक्ति दूसरे ब्यक्ति कितने ब्रेगे आपका इधर गुड़ा इधर भाग हो जाएगा फाइव गुड़े 32 अपां आठ चोग को 32 पांच चोग को बीस दिन मतलब अगर आठ वेक्ती काम करेंगे तो उसे 20 दिन में पुरांगे आपसम देखेंगे तो तो यह आपका सही है इसके लिए आपको याद होना चाहिए कि एक इंच में ठीक है 25 दसनलब चार एम्यम थीक है थोड़ा पानी इंगरिया इसलिए से चलनी रहा है और इस इकल टू दो दसनलब पांचार सेंटीमीटर यह दोनों चीज़ आपको याद होने चाहिए ओने ने यह रहा है एक की चाहिए ठीक कुछ आपको याद होना सिजिए तो इस ही चीज से के हम निकले ला लेंगे कि यह क्या दिया है एक सेंटीमीटर और एक की मैं अनुपात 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 का मेने कीया बट्यवैं ही ऐस डोनों को यह थी किसे चेंश करनु पांचार सेंटीमीटर इसी को मनपात में लिख सकते हैं एक संबंदे जो बटा होता होते हैं एक संबंदे दो दस्मलों पांचार यहां आफिए अप्टन डिया आपका एक दस्मलों पांचार त्थिक बिल्कुल आसाना next question है आपका एक परिच्छा में 70% विद्यार्थी अंग्रजी में पास हुए ठीक है 65% गडीत में पास हुए तथा दोनों भी सवयों में 27% फेल हुए तो पास परसंटेज कितना होगा ठीक है तो पहले हम पास परसंटेज पूछ रखा है तो यहां पर बोल रखा कि दोनों भी सवयों में 27% फेल हुए इसका मतलब इसका मतलब कि 27% फेल हो गए तो 33% आपके क्या होंगे दोनों भी सवयों में पास हुए ठीक है अब क्या दिर्खा कि परिश्चा में जो है सतर बिद्यार्थी अंग्रेजी में पास हुए 65% जो गडित में पास हुए टूटल 33% पास हुए इसमें बता रहा है कि 70 इसमें पास हुआ और 65% गडित में पास हुआ है हम ठीक है तो यहां पे दोनों भी स्वयों होए 15 पर्सेंट णुकत हुए लिए पास कितने हुआ और सिंगर सिंगल में कितना दे sense में कि दिया घीक सिंगल में किसमें पास है English में प्लस 65% अंग्रेजी में इन में से जो दोनों में पास हुए है उसको गटा देंगो तो टोटल पता चल जाएगा कि कितने परसेंट पास हुए है ठीक है तो यह कितना जाएगा आपका पांच और साथ चे तेरह एक सो पैंटीस माइनस ती अतर इसे घटा लेजिए पांच पिसे तीन गया दो और तेरह से साथ गया चेव बास अट परसेंट तो आप देख रहे होंगे आपका उफन 20 सही है बास अट परसेंट ठीक है नेक्स्ट है अंडर रूट चार सव का बीस परसेंट मतलब चार सव को अटर रूट में यही ना अंडर रूट चार सो हो गया इसका पुछा बीस परसेंट कितना होगा तो इसका बीस परसेंट मतलब 20 बटे सब कितना होगा दो दोना, 4 आप्सन भी देखेंगे तो दो दोना, 4 दिया हुआ है आपका नेस्स कौूशन है वाइट मेटल में वाइट मेटल में बीस भाग तीन रहे गए आपर ठीक है टीन है बीस भाग किसका है, टीन का है, तीन भाग ताबा मतलब copper का है और दो भाग anti-money ये तो इनकी percentage क्या है सबकी अलगलग percentage पूछ रहा है तो white metal में कितना है 20 भाग है plus sorry 20 भाग क्या है टीन है plus जो है आपका तीन भाग copper है ताबा जो लिखा हुआ ठीक है ताबा है प्लस दो भाग anti-money है ठीक है total कितना हो गए तो मतलब गर white metal देखा जा तो total कितना मिला के बना हुआ तो 20 plus 3 23 दो 25 मतलब 25 भाग total मिला के हमारा क्या बना गया है white metal बना गया है तो पूछ रहा जो टीन उला भाग का percentage कितना है इसमें टीन उला भाग कितना परसेंट है तो इसका निकलने क्लिए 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 20 भाग है तो मतलब 25 में कितना ला बना घ्र करते हैं hundred से गुणा कर देते हैं टीन का परसेंट निकाल लें ठीक है टीन का percentage तो टीन का दिया हो था कितना टीन है इसमें 20 भाग है कितने में बीस रहें तो तो पचीस में कितने परसेंट ताब है तो तीन ऊपर लिख लिए गुड़े हंड्रेड को सब्सक्राइब बारा परसेंट ठीक है वैसे आपकी इंटी मनी की बात आती है इंटी मनी ठीक है तो इंटी मनी भी सब्सक्राइब करता है इस प्रत्यास्था राएगा आपको प्रत्यास्था हो गया है इसे क्या बोला जाता है प्रत्यास्था ठीक है जिसे इलाश्टी सिटी कहते हैं इलाश्टी सिटी ठीक है तो जुघड़ि आज इससे आप अदब जाते हैं लेकिन जैसे आप लोड अटाते ऐए जैसे इससे आप लोड अटाएंगे तो क्या होगा वापने प्रारमिय करस्था जाएगा आपने पहले सिट्री में अधिकता च्किल्द होता है अगर किसी वस् फड़ोगे तो वापस अपने स्थी में आएगी नहीं आएगी तो उस वाले गुड़ को प्लास्टिकता बोला जाता है ठीक है नेक्स्ट है प्लास्टिक उसमें तो आपका बिजली फ्लो नहीं करेगी पॉर्सलेन चीनी मिट्टी होता है जो आपने देखा होगा उपर मिट्टी टाइप का पहले लगाया जाता था आप नहीं लगता है तो पॉर्सली नहीं होता है होता है यहां पर ग्रेफायट होगाया है फिर ग्रेफायट है तो यह कि पेंसिल में होता है उसमें के अधिरन तो एक गिरफ 25 متbaycan 175 घ्रमान 25C का मतलब उता है क्योविक सेंटिमिटर का मतलब क्या होता है क्योविक सेंटिमीटर के दिए रखा कि एक कदर्माइन 175 माले इस इसका घनत तो कितना होगा का फ़ावला मैंने पहले ही मतलद द्रभ्यमान तो इन सोट ख़िकल द्यूक प्लभ्यमान सब्सक्राइब द abbiamo भया तो यहां पे हमें द्रपमान कितना दि रखाए एक तो 75 अलाлю सेमी क्यूब जो भी है आपको इसे भाग देजिए 15 एकम 15 ठीक है दो बज़ गया कि दो बज़ गया आपको पचीस हो जाएगा फिर मतलब एक ही बढ़ जाएगा 15 एकम 15 पहला वलाई सही है 11.66 ठीक है नेस्स कुस्टन देखते हैं गुर्ट्व अकरसनल का मान होता है गुर्ट्व अकरसनल जो आपका इसमाल जी होता है उसका मान कूछ रहा कितना होता तो तो आप जानते होंगे 9.88 एक मीटर पर सेकेंड़ इसुए हैं आपको ऑसनमें देखेंगे तो आपको दिखाए देखर होगा 9.88 एक मीटर परती सेकंड़ इस्वाइर वेल्यू आपको याद रख नहीं है नेस्स कुस्टन है एक रेलगाड़ी 1500 किलो मीटर की दूरी 50 होर्समें तैय करती है 500 km है 500 और समय कितना लग रहा है 50 गंटे 50 घंटे ठीक है अब इससे डिवाइड कर देए कि पांतले 55 तीस चाल कितना जाएका 30 km प्रति हावर और समय देख लेजिए और संवस्थिए आपका सभी है 30 km जानते हैं जानते हमें इस टाइक से कंट्र लिखा हुआ है कि लिख तर को पूछ रहा तो आप जानते हैं प्रिवर्थ्न की दर क्षा होती है to who is equal to готов where it is equal to m just क्यार र्रभाबर होता है एक्यका क्यार है यह क्या है द्रव्यमान है है ॎक जी जो है edward day ha हैं है जो गुर्तव करशण और जो इच्छ है वह क्या आपकी उचाही है हो Мы जीज्यू क्यों कि उचाही है तो यहां पे हम लगाते हैं W is equal to M G H तो आप देख लेजिए M मतलब द्रभमान कितना दिया हुआ है 200 kg 200 लिख देते हैं इसलिए उपर देखे पूछा भी दाए एक क्वेश्चन में ठीक है तो आपको याद होना चाहिए तो भी आप निमेरिकल लगा पाएंगे जी कमान 9.81 गुड़े उचाई कितनी है तो उचाई यहां पे 10 मिटर दे रखिए तो उचाई की जिगन 10 रख देंगे ठीक है तो अभी देखिए 200 है और यह 10 है तो 210 में 2000 गुड़े 9.8 है अब इनका आपस में गुड़ा कर लेते हैं पहले 2 से गुड़ा कीजिए फिर 3 जीरो बाद में बढ़ा लेंगे गुड़ा कीजिए कितना आएगा उननी 1620 लेखते हैं जूल आएगा आपका तारे जूल में होता है उननी 1620 आप सुनती आपका सही है नेस्ट कोस्टन है एक जो है 10 हास पाउर की मोटर है प्रती दिन 8 घंटे चलती है तो 30 दिन में बिद्धत उर्जा खर्च होगी 30 दिन में कितना बिद्धत उर्जा होगी कितना खर्च होगा वाट गुडए घंटा गुडए दीन बटा 1000 ठीक है यह फर्टै तो वाट कितने है तुझे रखाको 10 हास पाउर है ठीक है हासपाउब में है तो इसे वाट में बदलेंगे तो टेन हास पाउर है आपको पता एक खांगो दसमलो 5 वाट प्रिक है 735 दिखुलो पांच वाट होता है आपका एक आसपावर में या फिर एक इसमें मिट्रिक में है मिट्रिक में और जो आपका ब्रिटीस में होता है वह 746 वाट होता है 1746 रिंटिस में होता है तो इस कोश्चे में दिया ही नहीं है कि आपको जो और लेना हो किसमी लेना मीटिक में पड्रिश में यह क।र्ची में यह क्या हो गया था है तो इसमें नहीं कर दोने को रखने मिलती है था है तो पार बेंगे honor 2 तो आगे देख्ते हैं लूह तो ये क्या था आपका एक खाशर में 755 वाट था ठीक है और हमारा किटना था तो तो एक खाश्पावर में इतना तो दस में मतलिदर यह जाता है यह हो जाएगा आपका सास त्यत्तर तो 55 वाट कितने में 10 आस पावर में ठीक है आगे फिर यहां क्या करेंगे वाट की जंग रखेंगे कितने गांटे दे रहा या आठ गांटे चलती है तो आठ कितने दिन तीस दिन की बात करता है थी सकते ओस्चेब खmm i550 ifрем i5g ऐन रखेंगे तो यह हैज़ित्म ऑड आगा और आपilot किसे आईगा आएगा में झाइगे यहां गड़ा कर लेते हैं आच पते चालिसा चाह टूल आगे लिके 24, 24, 28, 2 बज़ गया, 28, 26, 29 हो गया, ठीक है, अग उड़े 30, बटे 1000 है आपका, और यह देखें, एक जीरो यहां तर गड़ जाएगा, और एक जीरो यहां पर गड़ जाएगा, बागी उड़ा कर लेते हैं, 3, 4, 12, 2, 1 बचा, 3, 24, 25, 5, 2 बचा, 3, 24, 26, 26, 2 बज़ गया, 3, 15, 27, बटा 10, जब इससे आप भाग देंगे तो क्या होगा, एक अंग पर दसमल लग जाएगा, 7, 6, 5, 2, किलो वाट हावर, आप्सन देखिए, आप्सन भी सही है, 7, 25, 2, किलो वाट हावर, एक लास्ट क्वेस्टन है आपका, एक वस्तू, एक वस्तू, जो है, 10 सेकेंड में 80 जूल कारे करते हैं, तो इसके सक्ती क्या होगी, ठीक है, सक्ती मतलब P पूछ रहा है, आपको फार्मला, मैंने पहले भी क्वेस्चन बताता है, P जीकॉल टू, W, T होता है, P क्या होती है, आपकी सक्ती होती है, W जो होता है, एक कारे होता है, और T क्या होता है, आपका समय होता है, ठीक है, तो हमसे सक्ती पूछ रखा है, P कमान पूछ रखा है, W मतलब कारे, कारे दिया हुआ है, कितना कारे करती है, 80 जूल का कारे करती है, 80, बटा कित इसमें आपको हमने solve करवा दे सभी questions देखिए हमारा वीडियो थोड़ा लंबा हो जाता है क्योंकि जो options दे रखे होते हैं options को हम solve करते हैं साथ ही जो गलत option होता है उसको भी define करते हैं कि वो सही क्यों नहीं होगा ठीक है तो इसमें ठोड़ा समय लग जाता है अगर हम directly ABCD करके answers आपको पढ़ देंगे तो साथ कोई benefit नहीं होगा ठीक है चलिए आपने 20 question दो कर लिया लेकिन आगे भी एक दो question आपको हमारे तरफ से है पहला कि subscribe कर किये हैं कि नहीं किये हैं तो जरूर करिए दूसरा अगर कर लिए हैं subscribe लाइक करिए वेडियो को उसको share किजिए अपने